जी अभी साहब ने जनजातीय गौरव दिवस के बारे में बताया था। सिर्फ एक प्रोग्राम कर देने से जनजातीय लोगों को सम्मान नहीं मिल जाएगा। हमने देखा था कि 2-2, 4-4 हजारें बस भर भर के लोग आ रहे थे, पर जैसे ही कार्यक्रम संपन्न हुआ उनकी स्थिति आप देखते तो आपको क्या लगती। और पत्रकारिता दिवस है आज, और ये हमारे देश के लिए बड़े दुख का विषय है कि रैंकिंग में अगर हम देखें इंडिया का 161 है पत्रकारिता में, 180 में से, तो सोचिए। जी वरिष्ठ पत्रकार जी ने बिल्कुल सही कहा, पत्रकारिता अगर हम कर रहे हैं तो बड़ी ईमानदारी के साथ करने चाह रहे हैं। पर अगर आज हम टीवी खोलते हैं रात के 8-9 बजे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के बारे में डिबेट हुए जा रहे हैं। मूवी देखने से पहले हम सोचते थे पहले कि हमारा माइंड फ्रेश हो जाएगा, आज हम मूवी देखने जाते हैं तो एक जहर घोल दिया गया है। हम अपने दोस्तों को अगर बता दें कि ये मुसलमान है या ये क्रिश्चियन है तो हमसे नफरत हो जाती है लोगों को। ये लोकतंत्र जो है वो सही दिशा में नहीं जा रही है। ये बिल्कुल
सही बोला। हाँ जी बिल्कुल। क्या उम्र है बेटा तुम्हारी? मैंने आपकी नहीं बोली, नहीं मैंने आपका नहीं पूछा, मैंने गुरुजी आपसे नहीं पूछा, मैंने आपसे नहीं पूछा, आपकी उम्र नहीं पूछी। आज आपकी मिसेज का बर्थडे है, यह जरूर मालूम है हमें। क्या उम्र है बेटा?
23 साल।
23 साल। क्या नाम है?
आराधना सालोमन।
आराधना सोलोमन। आराधना, आपने बहुत अच्छा बोला। और लोकतंत्र सही रास्ते पे है या नहीं, यह सवाल यहां पर आके मैं जरूर थोड़ा रुकूंगा। लोकतंत्र तो बहुत बड़ी चीज है, तमाम सारी चीजों से मिलके बनता है। यकीनन सारे लोगों को कहें कि सब अच्छा ही हो रहा है तो नहीं हो रहा है, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अगर 9 साल मोदी सरकार के हैं तो मैं एक बात जरूर कहना, पत्रकारिता बड़ी जरूर ईमानदारी से होनी चाहिए, हिंदू मुसलमान कतई नहीं होना चाहिए। मैं पूरा यकीन करता हूं तुम्हारी बात पे, इसलिए मैंने माइक नहीं हटाया और पूरी बात सुनी तुम्हारी, और बहुत ईमानदारी के बाद तुम्हारी बात सुनी। जी आपकी जरूरत थी मुझे। जी
अगर न्यूज चैनल में
जी जी बिल्कुल, ऑफकोर्स ऑफकोर्स ऑफकोर्स। मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं, लेकिन इन 75 साल में बड़े गौर से सुनना मेरी बात बेटा, 23 साल है और लगभग 27 साल से मैं भी पत्रकारिता कर रहा हूं। इन 75 साल में क्या हर घर में एक गिलास साफ पानी नहीं पहुंचना चाहिए था? जोर से बोलिए, वरना तो ये माइक रखता हूं यहां से चलता हूं। पहुंचना चाहिए था ना? और क्या इन 75 सालों में हर घर में शौचालय नहीं होना चाहिए था, है? होना चाहिए था ना बेटा, होना चाहिए था, जरूर होना चाहिए था। क्यों नहीं हुआ? इसलिए मैं क्रेडिट भी, पत्रकारिता मतलब सिर्फ यह नहीं होता है कि एक तरफा बोला जाए। पत्रकारिता का मतलब यह होता है कि अगर मोदी सरकार ने 12 करोड़ के करीब शौचालय दिए तो अच्छी बात है, और अगर 12 करोड़ के लिए 12 करोड़ नल जल दिए तो अच्छा दिया। लेकिन अभी बहुत कमी है, बहुत कुछ करना इस देश में बाकी है। लेकिन मैं आपको एक ईमानदारी से एक बात याद दिलाता हूं कि जब तक पूरे सफेद होंगे तब तक बहुत कुछ बदलेगा। जी।
हमारी बहन ने एक बात कही, ये गुलाब का फूल है, इसमें कांटे हैं, ऊपर सुगंधित एक फूल है। उसी प्रकार माननीय प्रधानमंत्री जी की कुछ योजनाएं चुभ सकती हैं, लेकिन जब वो इंप्लीमेंट होगी तो।